नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। आखिर किसका होगा धनुष बाण, ये सवाल हर किसी के मन में है, यानी शिवसेना का चुनाव चिन्ह किसके पास जाएगा। चुनाव आयोग, सुप्रीम कोर्ट, दोनों ही मामलों पर सुनवाई चल रही है, लेकिन शिंदे गुट ज़्यादा आश्वस्त नजर आ रहा है इस मामले पर, क्योंकि बहुमत उनके पास ज़्यादा है। लेकिन 2018 की बात याद दिला दे तो शिवसेना का प्रमुख यानी मुखिया बनाया गया था उद्धव ठाकरे को। बाला साहब ठाकरे थे, बाला साहब ठाकरे के कुछ अपने ही विचार थे हिंदुत्व को लेकर, उनकी अलग राजनीति थी, लेकिन उस राजनीति से हटकर थोड़ा उद्धव ठाकरे ने अलग राजनीति को आजमाया। लेकिन वही बात कहीं ना कहीं उद्धव गुट को पसंद नहीं आई। अभी हम यहाँ पर शिंदे गुट का जिक्र नहीं करेंगे, अभी हम उद्धव गुट को ही लेकर चलेंगे, जिसमें एकनाथ शिंदे भी हुआ करते थे तब। लेकिन अचानक से हृदय परिवर्तन हुआ राज्यसभा चुनाव और एमएलसी चुनाव के बाद, और शिंदे गुट ने एक अलग ही यहाँ पर कहीं ना कहीं बगावत का कदम बढ़ाया। बगावत देखकर पूरे भारत देश में कहीं ना कहीं कोहराम मच गया कि महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन होने वाला है। वो होता भी नजर आया। सत्ता परिवर्तन हुआ, उद्धव ठाकरे ने 29 जून को इस्तीफा दिया था और अगले ही दिन बीजेपी ने समर्थन के साथ शिंदे गुट के, यानी कि एकनाथ शिंदे के जो मुखिया है शिंदे गुट के, उनको मुख्यमंत्री घोषित किया। लेकिन अब सवाल यह है कि आने वाले बीएमसी चुनाव और होने वाले 2024 के चुनावों में कौन से चुनाव चिन्ह के साथ शिंदे गुट उतरता नजर आएगा। सवाल बहुत बड़ा है। जब चुनाव आयोग यानी कि सुप्रीम कोर्ट को लेकर मतलब सुनवाई चल रही थी इस चुनाव चिन्ह को लेकर, तो कपिल सिब्बल ने एक बात कही थी कि या तो इन्हें किसी पार्टी में विलय करना होगा या खुद की नई पार्टी बनानी होगी। लेकिन इन सबसे हटकर उस समय लग रहा था सभी को कि कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे को बहुत मजबूती, और उद्धव ठाकरे का एक इंटरव्यू भी आया था संजय राउत के साथ, अभी आप सभी को याद होगा संजय राउत की गिरफ्तारी से पहले। लेकिन उद्धव ठाकरे ने उसमें साफ कहा था कि जो दल बदल कानून है उसको ध्यान में रखते हुए, सत्ता परिवर्तन के खेल को ध्यान में रखते हुए कई हद तक फैसला हमारे पक्ष में आएगा। लेकिन उद्धव ठाकरे का बयान सुनने में बहुत अच्छा लगा, लेकिन जब बात आई कोर्ट तक की, चुनाव आयोग तक की, दस्तावेज जमा करने की, तो वहां मात खाते नजर आए उद्धव ठाकरे। अब 15 दिनों की मोहलत जो दी गई है उस बीच क्या उठापटक चल रही है और पूरा मामला क्या है, आखिर उद्धव ठाकरे को साबित क्या करना है। आप सब भी सोच रहे होंगे कि जब मुखिया उद्धव ठाकरे हैं तो उनके हाथ में ही सब डिसीजन होने चाहिए ना। क्या आंकड़ा जो बहुमत का आंकड़ा है, क्या उसी से ही ये तय होता है कि पार्टी इस शख्स के पास जानी चाहिए और वहाँ से एक मुखिया खड़ा हो जाता है? ये थोड़ा एक अलग पेचीदा मामला है, जिसके लिए हम आपके लिए एक आर्टिकल ऐसा लाए हैं जिसमें सारी जानकारी पूरे विवरण के साथ है और उसमें साफ बातें लिखी हैं कि कितने दिन की, कब से कब तक की मोहलत दी गई और आखिर उद्धव ठाकरे को साबित क्या करना है और ऐसा कौन सा एक पत्र है जो चुनाव आयोग को एकनाथ शिंदे ने कुछ दिनों पहले भेजा था और उस पर सुनवाई भी होती नजर आई और उस पर कुछ कड़े फैसले भी लिए गए। तो एक एक करके यहाँ पर हम आपको आर्टिकल की तरफ लेकर चलते हैं जिससे आपको बातें साफ हो जाएंगी। देख सकते हैं तस्वीर, एकनाथ शिंदे हैं और उद्धव ठाकरे हैं। सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई को यहाँ पर लेकर जो मसला चल रहा है वो है।
सबसे पहले यहाँ पर चुनाव चिन्ह को लेकर जो लड़ाई है यहाँ पर ये बात चल रही है। शिवसेना पार्टी प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे इस समय झटके से जूझ रहे हैं। भारत निर्वाचन आयोग ने एक और बड़ा झटका दिया था कुछ दिनों पहले ही। ठाकरे को चुनाव आयोग के समक्ष अपना पक्ष पक्ष रखने के लिए चार हफ्ते नहीं बल्कि केवल पंद्रह दिन का समय दिया गया। चार हफ्ते मांगे थे यहाँ पर उद्धव गुट ने, इसलिए अब उनके पास पूरे सबूत के साथ अपना पक्ष रखने के लिए केवल 23 अगस्त तक का समय होगा। यह जानकारी चुनाव आयोग ने दी है। इसलिए इस बात की प्रबल संभावना है कि उद्धव ठाकरे की मुश्किलें और बढ़ेंगी। शिवसेना के चुनाव चिन्ह को लेकर विवाद अब चुनाव आयोग तक पहुंच गया है। साथ ही यह विवाद फिलहाल कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में, हालांकि इस पर अभी फैसला होना बाकी है। इस महाकाव्य में लड़ाई कौन जीतेगा, इसने पूरे देश का ध्यान खींच रखा है। चुनाव आयोग ने ऐसी कौन सी खारिज की यहाँ पर मांग की थी? चूंकि यहाँ लड़ाई अभी सुप्रीम कोर्ट में चल रही है और ठाकरे ने अनुरोध किया था कि चुनाव आयोग सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक शिवसेना के चुनाव चिन्ह के बारे में कोई फैसला ना करे। यानी कि एक मामला सुप्रीम कोर्ट में है और एक मामला चुनाव आयोग में है। चुनाव आयोग ये तय कर रहा है कि शिवसेना का चुनाव चिन्ह किस किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ये तय कर रहा है कि आखिर जो सरकार बनी है उसका क्या यहाँ पर मत बनता था, क्या सरकार बनना सही है या नहीं, और अयोग्यता पर विधायकों की बात आ गई थी। शिवसेना ने चुनाव आयोग से दस्तावेजों को समेटने के लिए चार हफ्ते का समय मांगा था। ये बात आपको गौर करने वाली है कि उद्धव गुट ने चुनाव आयोग से दस्तावेजों को समेटने के लिए चार हफ्ते का समय मांगा था, लेकिन चुनाव आयोग ने शिवसेना की इस मांग को खारिज करते हुए शिवसेना को केवल दो हफ्ते यानी करीब पंद्रह दिन का ही समय दिया था। उद्धव ठाकरे को क्या साबित करना है ये बात आप जान लीजिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस पूरे मामले की। इसमें शिवसेना को यह साबित करना होगा कि लोकसभा, विधानसभा और शिवसेना के राजनीतिक दल के ढांचे में किसके पास बहुमत है। एकनाथ शिंदे के बगावत करने और नई सरकार बनने के बाद चुनाव आयोग को एक पत्र भेजा गया था, जिसमें यह कहा गया था कि उनके नेतृत्व में विधायकों को शिवसेना के रूप में मान्यता दी जाए। यह पत्र एकनाथ शिंदे ने 19 जुलाई 2022 को भेजा था। शिवसेना ने उनके खिलाफ याचिका तलब की थी। तो जिस पत्र की हम बात कर रहे थे वो यही पत्र था। EknathShinde ने चुनाव आयोग को पत्र भेजा था। यहाँ पर बात निकल कर आती है लोकसभा, विधानसभा और शिवसेना के राजनीतिक दल की। EknathShinde के बगावत करने और नई सरकार बनने के बाद चुनाव आयोग को जो पत्र मिला था वो शिंदे के द्वारा भेजा गया था और उसमें साफ कहा था कि नेतृत्व में विधायकों को शिवसेना के रूप में मान्यता दी जाए और ये बात कही गई थी। जुलाई 2022 को भेजा गया था। शिवसेना ने उनके खिलाफ याचिका तलब की थी। असली शिवसेना कौन है इस बात पर बात करते हैं, लेकिन कुछ जानकारी आपको पहले यहाँ पर देते चलें कि आखिर पूरा मामला क्या है। दरअसल आपने पूरा मामला यहाँ पर देख लिया। राजनीतिक ढांचे को लेकर, जो दलों को लेकर बात हो रही है उस मामले पर यहाँ पर जिस तरीके से पूरा विवरण दिया गया था, जो पत्र का जिक्र किया गया था, उस बात को लेकर कहा गया था कि चुनाव आयोग से मांग की थी, सुप्रीम कोर्ट से मांग की थी कि जो नई सरकार बनी उसको मंजूरी दी जाए। लेकिन जब ये बात तब भी उठाई गई थी तो ये बात चुनाव सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के वक्त कहा गया था कि हमने दस दिन का एक तरीके से कहीं ना कहीं आप लोगों को आप लोगों को दस्तावेज और बाकी चीज़ों के लिए सुनवाई टाली थी, लेकिन आपने तो नई सरकार बना ली। ये बात शिंदे गुट के लिए कही गई थी। लेकिन EknathShinde गुट की तरफ से कहा गया कि क्या कोई दल आ, मतलब जब वहाँ पर आपसी मतभेद हो रहे हैं, मनमुटाव हो रहा है, तो उनके साथ रुकना किस बात के लिए, वहाँ से अलग हो जाना ही अच्छा है और अपनी दावेदारी करना अच्छा है। तो ऐसे में ये बात रखी गई। राज ठाकरे की बात बता दें तो राज ठाकरे ने भी ये बात कहा है कि अगर हमारी पार्टी में जोड़ना चाहेंगे विधायक तो खुले द्वार है, उस पर हम बातचीत करके यहाँ पर विधायकों को जोड़ सकते हैं। देवेंद्र फडणवीस की तरफ से भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत वाली बात है एकनाथ शिंदे के विचार, वो भी एक बड़ी दिक्कत नहीं बल्कि वो एक अपने आप में बहुत बड़ा पेचीदा मामला है। बाला साहब ठाकरे के विचारों को आगे लेकर चल रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अब जो खबरें आई उसमें ये बात निकलकर सामने आई कि मुंबई यानी कि महाराष्ट्र में एक बीचों बीच दादर के पास भवन बनाया जाएगा। उस भवन में आम लोगों की सुनवाई होगी, उनकी जो शिकायतें होंगी उनकी सुनवाई होगी, उसके बाद आगे कुछ डिसीजन लिए जाएंगे राजनीतिक दाव पेच को देखते हुए। ये सारी बात उसमें कही गई थी। तो जिस तरीके से मामला बढ़ता ही जा रहा है, रुकने का नाम नहीं ले रहा। रश्मि ठाकरे से लेकर उद्धव ठाकरे, शरद पवार, अजीत पवार, सुप्रिया सुले, आदित्य ठाकरे, सब ने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया था, लेकिन एकनाथ शिंदे ने किसी की नहीं सुनी थी। महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बने। अब चुनाव आयोग को लेकर जिस तरीके से बात कही गई वो था। अब आर्टिकल का जो आखिरी के कुछ यहाँ पर पैराग्राफ्स, कुछ लाइनें रह गई थी, वो आपको बता देते हैं, जिससे कुछ बातें और साफ हो जाएंगी। तो यहाँ पर कम समय में यहाँ पर आप सभी को ये साफ जानकारी देते हैं कि 2018 यानी कि असली शिवसेना कौन है, इस बात को लेकर जो लड़ाई चल रही है। 2018 में उद्धव ठाकरे को शिवसेना के पार्टी प्रमुख के रूप में चुना गया था, एकनाथ शिंदे को नेता चुना गया था। ये बात दोबारा सुन लीजिए कि उद्धव ठाकरे को शिवसेना के पार्टी प्रमुख के रूप में चुना गया था और एकनाथ शिंदे को नेता के रूप में। विधानसभा में सरकार बनने के बाद भी एकनाथ शिंदे को समूह का नेता चुना गया, लेकिन अब जब शिवसेना विभाजित हो गई है तो शिवसेना किसका चुनाव चिन्ह है, ये बहुत बड़ा सवाल है। और वास्तव में कानूनी सचेतक कौन है, ये विवाद खड़ा हो गया और चुनाव आयोग को इस पर फैसला करना है। ठाकरे के लिए दो महत्वपूर्ण तिथियां की बात करें तो इस विवाद को लेकर ठाकरे ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाया। उन्होंने इस विवाद में एक नहीं बल्कि पांच याचिकाएं दायर की हैं। ये सुनवाई चल रही है। इस मामले में अगली सुनवाई 22 अगस्त को होगी, इसलिए उद्धव ठाकरे के लिए 22 अगस्त और 23 अगस्त की दो तारीखें काफ़ी अहम होने वाली हैं, जिससे पहले चर्चाएं यहाँ पर 1 अगस्त की तारीख और 8 अगस्त की तारीख को लेकर हो रही थी। पूरा मामला आप सभी को साफ हो गया कि नेता बनाए गए थे एकनाथ शिंदे और मुखिया बनाए गए थे उद्धव ठाकरे, लेकिन अब एकनाथ शिंदे दावा कर रहे हैं कि शिवसेना उनकी है। मुख्यमंत्री बनने के बावजूद भी एकनाथ शिंदे को यहाँ पर चुनाव चिन्ह क्यों चाहिए? बल्कि एकनाथ शिंदे ने बात कह दी कि हमको कोई चुनाव चिन्ह की आवश्यकता नहीं, वो तो बाला साहब ठाकरे के सम्मान में हम चुनाव चिन्ह अपने पास रखना चाहते हैं ताकि उनके विचारों को चुनाव चिन्ह के साथ आगे बढ़ाया जाए, वरना हमको चुनाव जीतने के लिए कोई चुनाव चिन्ह की जरूरत नहीं और हम इस्तीफा भी दे देंगे अगर हमारी पार्टी का कोई भी विधायक यानी उनके गुट का कोई भी विधायक आने वाले चुनावों में या कोई पार्षद या कोई सांसद, विधायक की बात खैर करी गई थी, कोई हार जाता है चुनाव में, तो ये जो कॉन्फिडेंस इस समय एकनाथ शिंदे का कहाँ से आया, ये सोचने वाली बात है। क्योंकि उन्होंने कहा कि पहले कोई काम करने से पहले काफ़ी बार सोचो, हज़ार बार सोचो, लेकिन जब कोई काम करो तो गला भी कट जाए लेकिन पीछे मत हटो। ये बात एकनाथ शिंदे ने कही थी। और उद्धव ठाकरे ने जो बात कही है अब कि हम किसी के समर्थन में नहीं जाएंगे, मरने के लिए तैयार है लेकिन किसी के समर्थन में नहीं जाएंगे। तो दोनों के विचार साफ जताते हैं कि दोनों में शिव सैनिक की ताकत है, दोनों ही झुकने के लिए तैयार नहीं। लेकिन अब जो चुनाव आयोग का फैसला आएगा उसके आगे हर कोई निशब्द होगा, कुछ भी कहने के लिए नहीं होगा। तो ये था पूरा पूरा का एक मामला जो कार्रवाई चल रहा है चुनाव आयोग और सुप्रीम कोर्ट में। शिंदे गुट का पत्र की भी जानकारी दे दिया और नेता कौन है, मुखिया कौन है, सारी जानकारी दे दी। उम्मीद करते हैं पूरी जानकारी पसंद आई होगी। बन रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए। लेकिन आप क्या चाहते हैं कि जो शिवसेना का चुनाव चिन्ह है वो शिंदे के पास जाए या उद्धव ठाकरे के पास? अपनी राय खोलकर रखेगा। बने रहे चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।